गुड आफ्टरनून दोस्तों NCERT की सीरीज़ में हम पढ़ रहे हैं क्लास सेवन सिविक्स। अब तक हम कंप्लीट कर चुके हैं चैप्टर नंबर वन और टू के नोट्स। आज हम करेंगे चैप्टर नंबर थ्री, फोर और फाइव के नोट्स। उसके बाद सिक्स, सेवन, फिर एट, नाइन, टेन। नोट्स बहुत छोटे छोटे हैं, ज़्यादा पढ़े कुछ है नहीं इसमें, बस आपको दिमाग में अपनी चीज़ों को रखना है और जनरल चीज़ें कभी फ्री हो जाएँगे तब बुक पढ़ लीजिएगा, अदरवाइज़ इतना भी लर्न कर लेंगे तो नो प्रॉब्लम। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा चैप्टर थ्री, शासन, राज्य शासन कैसे काम करता है। ठीक है, इससे पहले की कक्षा में हम लोग पढ़ चुके थे कि शासन, इसको शासन कर लीजिएगा, शासन तीन स्तर पर काम करता है। ठीक है, शासन तीन स्तर पर काम करता है, स्थानीय, राज्य और केंद्र। इसको शासन कर लेंगे। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे कि राज्य शासन कैसे काम करता है। सबसे पहले विधायक कौन होता है राज्य में होते हैं विधायक। विधानसभा के सदस्य को विधायक या एमएलए कहा जाता है। एमएलए मतलब मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली का संक्षिप्त रूप होता है। एमएलए का चुनाव जनता द्वारा किया जाता है और फिर वे लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर यानी विधानसभा के सदस्य बन जाते हैं और सरकार बनाते हैं। भारत के हर राज्य में एक विधानसभा है। हर राज्य का निर्वाचन हर राज्य का निर्वाचन क्षेत्र बटा हुआ है। ठीक है, अलग अलग क्षेत्रों में बटा हुआ है। हर निर्वाचन क्षेत्र से जनता अपने प्रतिनिधि चुनती है जो विधानसभा के सदस्य यानी विधायक बन जाते हैं। विधायक अलग अलग राजनीतिक दलों के होते हैं। जिस राजनीतिक दल के विधायक आधे से अधिक निर्वाचन क्षेत्र में जीत जाते हैं, राज्य में उस दल का बहुमत माना जाता है। राज्य में उस दल का बहुमत माना जाता है। बहुमत प्राप्त करने वाले राजनीतिक दल को सत्ता पक्ष, ठीक है, क्योंकि सत्ता में आ जाती है, और अन्य सबको विरोधी पक्ष कहा जाता है। छोटी छोटी चीज़ें, वैसे ये चीज़ें आपको पता ही है। चुनाव के बाद सत्ताधारी दल के विधायक अपने नेता का चुनाव करते हैं जो मुख्यमंत्री बनता है। इसके बाद मुख्यमंत्री मंत्रियों का चयन करता है। चुनाव के बाद राज्य का राज्यपाल मुख्यमंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है। मुख्यमंत्री तथा अन्य मंत्रियों का यह दायित्व है कि वह शासन के विभिन्न विभागों या मंत्रालयों को चलाए। उनके अलग अलग कार्यालय होते हैं। विधानसभा एक ऐसा स्थान होता है जहाँ सभी विधायक, चाहे वे सत्ताधारी दल के हो या विरोधी दल के, विभिन्न विषयों पर चर्चा करने के लिए एकत्रित होते हैं। इस तरह कुछ विधायकों की दोहरी जिम्मेदारी हो जाती है, एक विधायक के रूप में, दूसरा मंत्री के रूप में। तो विधानसभा में ऐसा चलता है। अब आएंगे हम लेसन नंबर फोर पे, लड़के और लड़कियों के रूप में बड़ा होना। ओके, ऑलरेडी हम लोग ये पढ़ चुके हैं एक बार, इस क्लास सेवन का में भी है ये चीज़। समाज लड़कियों और लड़कियों में अंतर स्पष्ट करता है, ये बहुत कम आयु से ही शुरू हो जाता है। उदाहरण के लिए उन्हें खेलने के लिए भिन्न खिलौने दिए जाते हैं, यानी कि लड़कों को अलग, लड़कियों को अलग। लड़कों को प्राय खेलने के लिए कारें दी जाती है और लड़कियों को गुड़िया। दोनों ही खिलौने खेलने में बड़े आनंददायक हो सकते हैं, फिर भी लड़कियों को गुड़िया और लड़कों को कारें क्यों दी जाती है? क्योंकि वो मेंटलिटी हम क्या करें, बैठा चुके हैं। महिलाओं द्वारा घरेलू काम का कोई मूल्य नहीं होता। जो महिलाएँ घर पे काम करती हैं, जिसको हम लोग गृहिणी कहते हैं, हाउसवाइफ कहते हैं, वो जो काम करती हैं उनका कोई मूल्य नहीं होता क्योंकि उन्हें कोई तनख्वाह नहीं मिलती है। ठीक है, तो एक क्वेश्चन कहीं पे आया था, मैच it था, उसमें था बिना पैसे का मजदूर, तो वो गृहिणी पे उनको टिक करना था, मैच करना था। ठीक है, तो ये चीज़ें जो है ना, जब हम लोग पढ़ते हैं तो कुछ समझने वाली चीज़ें भी आता है इसी में से, लेकिन क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमा के कर दिया जाता है, तो इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। ये क्वेश्चन आया था एक बार और इस बार भी आया था। पूरे देश के कई गांवों में शासन ने आंगनबाड़ियाँ और बालवाड़ियाँ खोल रखी हैं, जिसके तहत यदि किसी संस्था में महिला कर्मचारी की संख्या तीस से अधिक है, ठीक है, तो उसे वैधानिक रूप से बालवाड़ी क्रैश की सुविधा देनी होगी, यानी कि पूरी तरह से वो फिर कंप्लीट मानी जाएगी। ठीक है, यानी कि इतनी लोग काम कर रहे हैं तो उनके लिए जो भी व्यवस्था है वो शासन करेगी, जो स्थानीय गवर्नमेंट है वो करेगी। अभी अस्मिता, इसमें का मतलब क्या होता है? यह यह एक प्रकार से स्वयं के होने यानी अपने अस्तित्व के प्रति जागरूकता का भाव है। एक व्यक्ति की कई अस्मिता हो सकती है, यानी कि अपने अस्तित्व को पहचानना, उसके प्रति जागरूक होना, ये अस्मिता कहलाती है। दोहरा बोझ क्या होता है? इसका शाब्दिक अर्थ है दुगना वजन। सामान्यतः इस शब्द का महिलाओं के काम की स्थितियों को समझने के लिए प्रयोग किया जाता है। इस सत्य को स्वीकार किया जाता है कि महिलाएँ आमतौर पर घर के भीतर और घर के बाहर दोहरा कार्यभार संभालती हैं। ये भी एक क्वेश्चन इस बार आया था और इसका ये क्वेश्चन था कि एक लड़की है वो या एक महिला है कि वो ऑफिस जाती है, फिर उसके बाद घर आती, घर का काम करती है। ऐसा था कि वो एक लड़की है, वो पढ़ने जाती है, फिर कुएँ से पानी लेके आती है, तो वो किस तरह का काम कर रही है, तो ऐसा ही कुछ क्वेश्चन था। तो ये क्वेश्चन कई तरह से घुमा फिरा के कई बार दे चुके हैं, जिसका आंसर है सिर्फ दोहरा बोझ। अमूल्यित, ठीक है, जिसका कोई मूल्य ना हो। जब कोई अपने काम के लिए अपेक्षित मान्यता स्वीकृति नहीं पाता, यानी कि आप कोई काम कर रहे हो और आपको कोई रिस्पॉन्स ही नहीं मिल रहा है उसका, ठीक है, और कोई अप्रिशिएट भी नहीं कर रहा है, तब वह स्वयं को अमूल्यित महसूस करता है। उदाहरण के लिए अगर कोई लड़का अपने मित्र के लिए घंटों सोच विचार कर, बहुत खोज कर एक उपहार बनाता है और उसका मित्र उसे देखकर कुछ भी ना कहे, तो ऐसे में पहला लड़का अवमूल्यित महसूस करेगा। जस्ट लाइक कभी आप कोई चीज़ बना दो, कोई डिश बना दो अपने घर में, जो भी महिलाएँ अगर सुन रही हैं तो, और जो बच्चे सुन रहे हैं तो अब कोई चीज़ अगर बना दिया किसी को पसंद नहीं आए तो फिर वो क्या मूल्य तो हो जाएगा, ठीक है? मतलब कोई कोई मूल्य उसका नहीं है। अब हमारा चैप्टर है फाइव, औरतों ने बदली दुनिया। बहुत छोटे छोटे चैप्टर है और बहुत ही चीज़ें इसमें जो है बहुत छोटी छोटी हैं समझने के लिए, जिसको हमें समझना है और उसी के बेस पे पूरा जो लेसन है वो डिपेंड करता है। हमारे समाज में महिलाओं को लेकर कई प्रकार की रूढ़ियाँ हैं। महिलाओं को अधिक सहनशील और विनम्र बताया गया है और ये माना जाता है कि विज्ञान के लिए तकनीकी दिमाग की ज़रूरत होती है और लड़कियाँ और महिलाएँ तकनीकी कार्य करने में सक्षम नहीं होती, यानी कि पहले ही मान लिया गया है ये। लड़के सॉरी अनेक लोग इस प्रकार की रूढ़िवादी धारणा में विश्वास करते हैं, इसलिए बहुत सी लड़कियों को डॉक्टर व इंजीनियर बनने के लिए अध्ययन करने के लिए और प्रशिक्षण लेने के लिए वह सहयोग नहीं मिल पाता जो लड़कों को मिल पाता है। ठीक है, ऐसा सोच लिया जाता है कि लड़कियाँ हैं तो ये इतना नहीं कर पाएँगी। अब इसमें से आ, लड़की है एक लक्ष्मी लकारा, जिसने इस रूढ़िवादी का को ब्रेक कर दिया, तोड़ दिया। ये झारखंड की है, आदिवासी महिला है। झारखंड की एक गरीब आदिवासी परिवार की 27 वर्षीय महिला लक्ष्मी लाकरा उत्तर रेलवे की पहली इंजन चालक है। ये कहती थी कि मुझे जिस काम के लिए मना किया जाता था कि लड़के कर सकते हैं, वही काम मैं करके दिखाती थी। ये जो सारे पॉइंट है बच्चों, इसको आप नोट कर लेंगे क्योंकि इसमें से कई बार क्वेश्चन आता है। रमाबाई ने घर पर रहकर ही पढ़ना सीखा। उन्हें पंडित की उपाधि इसलिए दी गई क्योंकि वे संस्कृत पढ़ना और लिखना जानती थी। अठारह सौ अट्ठावन से लेकर 1922 तक, यानी जन्म और मृत्यु दोनों का लिखा है। पंडित रमाबाई ने अठारह सौ अट्ठावन में पुणे के पास खेड़ गाँव में एक मिशन स्थापित किया, जहाँ विधवा एवं गरीब स्त्रियों को पढ़ने लिखने तथा स्वतंत्र होने की शिक्षा दी जाती थी। ये थी रमाबाई। अब आ रही है हमारी राजसुंदरी देवी। राजसुंदरी देवी 1800 से लेकर 1890 पूर्वी बंगाल में रहती थी। 60 वर्ष की अवस्था में इन्होंने बंगला भाषा में अपनी आत्मकथा लिखी और उनकी पुस्तक का नाम था आमार जीबोन। ये भी आप नोट कर लेंगे। किसी भारतीय महिला द्वारा लिखित पहली आत्मकथा है, है ये। फिर आती हैं रुकैया सखावत हुसैन। उन्हें उर्दू पढ़ना और लिखना आता था। उन्होंने अपने बड़े भाई और बहन से बंगला और अंग्रेजी पढ़ना सीखा। 25 वर्ष की उम्र में उन्होंने अपनी कहानी लिखी सुल्ताना का स्वप्न। इसको आप नोट कर लेंगे, ये भी नोट कर लेंगे। 1910 में उन्होंने कोलकाता में लड़कियों के लिए एक स्कूल खोला। ठीक है, ये अब ये जितने भी पॉइंट है इसमें बेटा ये तो सारे के सारे आपको देखने ही हैं, इसमें से क्वेश्चन आते ही आते हैं। महिला आंदोलन के अभियानों के फलस्वरूप सन 2006 में एक कानून बना जिसका नाम था घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम, ठीक है, जिससे घर के अंदर शारीरिक और मानसिक हिंसा को भोग रही औरतों को कानूनी सुरक्षा दी जा सके। इस तरह महिला आंदोलन के अभियानों के कारण उन्नीस सौ सत्तानवे में सर्वोच्च न्यायालय ने, ने कार्य के स्थान पर, कार्य के स्थान मतलब जहाँ पे काम करती हैं और शैक्षणिक स्थानों में महिलाओं के साथ होने वाले यौन प्रताड़ना से उन्हें सुरक्षा प्रदान करने के लिए दिशा निर्देशन जारी किए इस कानून के तहत। अब रूढ़िवादी धारणा क्या होती है, इसको देख लीजिए। जब हम विश्वास करने लगते हैं कि किसी विशेष धार्मिक, आर्थिक, क्षेत्रीय समूह के लोगों की कुछ निश्चित विशेषताएँ ही है, यानी कि हम मान लेते हैं कि व्यक्ति ऐसा ही है, या वे केवल खास प्रकार के कार्य ही कर सकते हैं, ठीक है, जैसे मोची है तो वो मोची का ही कार्य कर सकता है या अपने दिमाग में रख लिया है, तब रूढ़िवादी धारणाओं का जन्म होता है। जैसे इस पाठ में हमने देखा कि लड़कों और लड़कियों को अलग-अलग विषय लेने के लिए कहा गया है, कारण उनकी रुचि ना होकर उनका लड़की और लड़की होना था, यानी पूछना नहीं है हमको कि बेटा तुम्हें कौन सा पढ़ना है सब्जेक्ट, कौन सा नहीं पढ़ना है, नहीं, तुम लड़का हो तो ये ले लो, लड़की हो तो ये ले लो। रूढ़िवादी धारणाएँ हमें लोगों को उनके व्यक्तित्व विशेषताओं के साथ देखने से रोकती है, ठीक है, यानी कि उनकी क्वालिटी क्या है उनको नहीं पता है, बस एक फिगर देख के हम लोगों ने बता दिया कि लड़का आएगा तो ये करेगा, लड़की होगी तो ये करेंगे। भेदभाव क्या होता है? भेदभाव तब होता है जब हम लोगों के साथ समानता व आदर का व्यवहार नहीं करते। यह तब होता है जब व्यक्ति या संस्थाएँ पूर्वाग्रह से ग्रसित होती है। भेदभाव तब होता है जब हम किसी के साथ अलग व्यवहार करते हैं या भेद करते हैं, इसी को हम भेदभाव कहते हैं। तो देखिए हमारा जो ये lesson three four five eleven minute में कंप्लीट हो गया और बस फटाफट आप अपने नोट्स इसको लिख लीजिए ताकि सबका एग्ज़ाम बहुत अच्छे से हो। एंड बेस्ट ऑफ लक। चलिए अब मिलेंगे हम लोग अपने chapter six seven eight nine ten, छोटे छोटे चैप्टर हैं, जल्दी से उसको फिनिश करके फिर हम आएंगे क्लास एट की हिस्ट्री पे। हिस्ट्री को हमको बुक से ही रीड करना है क्योंकि कहीं से भी कोई भी क्वेश्चन आ जाता है। हिस्ट्री और ज्योग्राफी दोनों बुक से ही करेंगे और civics के इसी तरह से हम नोट्स बनाएंगे, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।